Hello everyone, welcome to this video. आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम सीखेंगे एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जिसका नाम है SUPPORT AND RESISTANCE। और हम कोशिश करेंगे कि इस कंसेप्ट को इतने ईजी, इंटरेस्टिंग और बढ़िया तरीके से सीखें कि आप इसे चाह के भी पूरी लाइफ ना भूल पाएँ। तो चलते हैं बिना टाइम वेस्ट करे चार्ट्स पे। सो, सबसे पहले हम समझेंगे SUPPORT। आखिर SUPPORT होता क्या है? तो SUPPORT एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ख़ास तरह का लेवल होता है जिससे टकरा के प्राइस बार-बार ऊपर निकल जाएगा। SUPPORT एक ऐसा एरिया होता है, एक ऐसा लेवल होता है जो प्राइस को अपने से नीचे नहीं जाने देता। पर ऐसा होता क्यों है? क्योंकि SUPPORT पे काफ़ी ज़्यादा बायर्स एक्टिव होते हैं। जैसे आप ये SUPPORT जोन देख रहे हैं, इन जोन्स पे काफ़ी ज़्यादा बायर्स एक्टिव होते हैं। जब भी कोई भी स्टॉक अपने SUPPORT लेवल के पास आता है, वो बायर्स उस स्टॉक को ख़रीदना शुरू कर देते हैं और उस स्टॉक का उस लेवल से नीचे जाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। जैसे कि आप सब एसबीआई का चार्ट देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, 500 से 520 का जो एरिया है वो एसबीआई में एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग SUPPORT की तरह काम कर रहा है। देखिए, फर्स्ट टाइम एसबीआई का स्टॉक इस एरिया पे आया, यहीं से बाउंस किया। Second time, third time, fourth time, fifth time, six time. ऐसा क्या मैजिक है इस लेवल में कि एसबीआई का स्टॉक बार-बार 500 से 520 के एरिया में आता है और वहीं से बाउंस कर जाता है। तो मैजिक कुछ नहीं है, ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट SUPPORT है एसबीआई के लिए और इस SUPPORT, इस एरिया में काफ़ी ज़्यादा बायर्स एक्टिव हैं। जब जब एसबीआई का स्टॉक 500 से 520 के रेंज में आया है, वो बायर्स एसबीआई के स्टॉक्स और ज़्यादा खरीदना शुरू कर रहे हैं। और दोस्तों, इस जोन को डिमांड जोन भी कहा जाता है क्योंकि इस जोन में, इस पर्टिकुलर एरिया में किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक की इतनी ज़्यादा डिमांड होती है कि प्राइस अपने आप बढ़ जाता है। एक नॉर्मल सिंपल इकोनॉमिक रूल है, डिमांड जब जब इंक्रीज़ होगी प्राइस बढ़ेगा ही बढ़ेगा। नेक्स्ट हम चलते हैं RESISTANCE की तरफ। सो, RESISTANCE बिल्कुल उल्टा होता है SUPPORT के, ये एग्जैक्टली ऑपोजिट होता है SUPPORT के। जैसे हमने SUPPORT में देखा था कि एक पर्टिकुलर लेवल पे हमें बार-बार बाइंग देखने को मिल रही थी, बिल्कुल उसके उल्टा हमें RESISTANCE में एक पर्टिकुलर जोन पे, एक पर्टिकुलर लेवल पे बार-बार सेलिंग देखने को मिलेगी, क्योंकि इस जोन में काफ़ी ज़्यादा सेलर्स एक्टिव होते हैं। जैसे आप एचडीएफसी बैंक के चार्ट को देख सकते हैं, इसने one time, two time, three time और फिर चौथी बार भी वहीं से ही सेलिंग हमें दिखी। उसी जोन से हमें बार-बार सेलिंग देखने को मिल रही है। ऐसा होता क्यों है? क्योंकि इस एरिए में काफ़ी ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा सप्लाई जोन है। जैसे हमने देखा था SUPPORT एक बहुत अच्छा डिमांड जोन की तरह काम करता है, वैसे ही RESISTANCE सप्लाई जोन की तरह काम करता है। जब जब प्राइस इस लेवल्स के आसपास आएगा हमें गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि वहाँ पे सप्लाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, इस जिसकी वजह से प्राइस डिक्लाइन होता है। और दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखना, हम क्या सोच रहे हैं उसका ज़ीरो इम्पोर्टेंस है, ज़ीरो वैल्यू है, बट जो हमें चार्ट पे दिख रहा है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मैं होप करता हूँ आपको आज का कंसेप्ट अच्छे से समझ आया होगा और आगे भी ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेंगी।